नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Bihar Anm 10709 भर्ती लेटेस्ट अपडेट में। दोस्तों कैसे आप सभी, उम्मीद है आप अच्छे और स्वस्थ होंगे और Bihar Anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग का इंतजार कर रहे होंगे कि कितनी जल्दी Bihar Anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू की जाए। हम लगातार आपको Bihar Anm 10709 भर्ती संबंधित लेटेस्ट अपडेट आपको दे रहे हैं। दोस्तों जैसा आप सभी अभ्यर्थियों को मालूम होगा कि Bihar Anm 10709 भर्ती संबंधित विधानसभा में बैठक चल रही है और बैठक में एक बहुत बड़ा प्रस्ताव लिया गया है। क्या Exam Hoga कि क्या मेरिट के आधार पर इस वैकेंसी को पूरा किया जाएगा। आज एक नोटिस जारी की गई है जिसमें साफ निर्देश दिया गया है कि Bihar Anm 10709 भर्ती संबंधित ये फैसला लिया जाएगा। दोस्तों अगर आप वीडियो को पूरा देखेंगे तभी आपको ये महत्वपूर्ण जानकारी मिल पाएगी। और दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिए और जितना हो सके अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए ताकि लेटेस्ट अपडेट मिल सके। क्योंकि आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि जो नोटिस जारी की गई है उसमें क्या निर्णय लिया गया है, क्या Exam Hoga, क्या मेरिट के ही आधार पर इस भर्ती को पूरा किया जाएगा, क्योंकि विधानसभा के सत्र में बहुत बड़ा फैसला लिया गया है। चलिए
दोस्तों, जैसा आप सभी अभ्यर्थियों को मालूम होगा कि बिहार में विधानसभा सत्र की बैठक चल रही है और उस बैठक में आज स्वास्थ्य विभाग से एएनएम 10709 भर्ती में चयन और नियुक्ति के संबंध में महत्वपूर्ण प्रश्न बैठक में पूछा गया है कि इस बैठक में यह प्रश्न पूछा गया है कि Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया को क्यों रोका गया है और Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया को कब तक पूरा किया जाएगा और Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया को क्या मेरिट के ही आधार पर पूरा किया जाएगा या नई नियमावली के तहत पूरा किया जाएगा। उस, और उसके बाद Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया को कब तक पूरा किया जाएगा, क्योंकि Bihar vidhan sabha सत्र की बैठक चल रही है और उस बैठक में एक मंत्री के द्वारा बिहार स्वास्थ्य विभाग से संबंधित ये महत्वपूर्ण प्रश्न पूछा गया है, जिसमें आप देख सकते हैं मंत्री से संबंधित प्रश्न है कि स्वास्थ्य विभाग यह बतलाने की कृपा करें कि क्या यह बात सही है कि विभागीय प्राप्तांक 1632 दिनांक 26/4/2022 द्वारा एएनएम के 10,709 पदों पर नियुक्ति, इसके लिए जो विज्ञापन जारी किया गया था 7/2022 के आलोक में नियुक्ति हेतु जो चयन समिति द्वारा तैयार मेरिट सूची से कराने का बिहार सरकार द्वारा निर्णय लिया गया था, जिससे सभी प्रक्रिया पूरी होने के बाद सभी छात्राएं अपनी नियुक्ति पत्र के इंतजार में थी, किंतु बिहार सरकार के द्वारा परीक्षा के आधार पर नियुक्ति कराने का निर्णय लिया गया है। यदि उपरोक्त खंडों का उत्तर स्वीकारा स्वीकारात्मक है तो क्या सरकार विज्ञापन संख्या सात बटा दो हज़ार बाईस के संबंध में कुछ नोटिस जारी करेगी? क्या Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में जो चयन का प्रोसेस है वो मेरिट के आधार पर किया जाएगा कि क्या इस भर्ती को एग्जाम के आधार पर शुरू किया जाएगा? तो Bihar vidhan sabha की जो सत्र की बैठक चल रही थी उसमें एक मंत्री के द्वारा बिहार स्वास्थ्य विभाग उससे संबंधित यही प्रश्न पूछा गया था कि सभी छात्र Bihar Anm 10709 भर्ती से संबंधित लगातार चिंतित हो रहे हैं और वो लगातार यही सवाल कर रहे हैं कि Bihar Anm 10709 भर्ती से संबंधित काउंसलिंग की नोटिस कब तक जारी की जाएगी, क्या Bihar Anm 10709 भर्ती से संबंधित जो नोटिस जारी की जाएगी उसमें एग्जाम के ही माध्यम से किया जाएगा या मेरिट के ही आधार पर किया जाएगा। ऐसा प्रश्न Bihar vidhan sabha के सत्र में स्वास्थ्य विभाग से ये प्रश्न पूछा गया है। उसके बाद स्वास्थ्य विभाग ने क्या क्या जवाब दिया है, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से।
दोस्तों, Bihar vidhan sabha सत्र की बैठक में बिहार स्वास्थ्य विभाग के द्वारा ये उत्तर दिया गया जो मंत्री के द्वारा प्रश्न पूछा गया था। उसमें ये साफ बताया गया था कि बिहार महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता नियमावली 2018 को रद्द कर दिया गया है और नई नियमावली एक छः दो हज़ार तेईस को लागू कर दिया गया है। मतलब दोस्तों, Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में जो नियमावली लागू की जाएगी उससे उससे संबंधित कोई इसमें नई अपडेट नहीं की गई है। लेकिन स्वास्थ्य विभाग ने जो नोटिस जारी की गई है उसमें साफ यही निर्देश दिया गया है कि 2018 की नियमावली को रद्द कर दिया गया है और एक छः दो हज़ार तेईस की नियमावली को लागू कर दिया गया है, जिसमें बिहार सरकार द्वारा बिहार महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता नर्स मिडवाइफ नियमावली 2023 के निर्गत किया गया है। इस नियमावली के अंतर्गत प्रतियोगिता परीक्षा का प्रावधान है और 60 अंकों की प्रतियोगिता परीक्षा संपन्न कराई जाएगी और सभी अभ्यर्थियों को एक प्रतियोगिता परीक्षा देनी होगी। उसी के अनुसार Bihar Anm 10709 भर्ती से संबंधित कोई महत्वपूर्ण अपडेट जारी की जा सकती है। मतलब दोस्तों, इसमें साफ निर्देश ये नहीं दिया गया है कि Bihar Anm 10709 भर्ती की जो चयन का प्रोसेस है वो किस आधार पर लिया जाएगा। तो दोस्तों, इसमें एक बात क्लियर है कि
Bihar vidhan sabha की सत्र की बैठक में जो महत्वपूर्ण प्रश्न मंत्री के द्वारा स्वास्थ्य विभाग से संबंधित पूछा गया था कि Bihar Anm 10709 भर्ती की जो चयन का प्रोसेस है वो किस आधार पर किया जाएगा, तो स्वास्थ्य विभाग ने अपना जवाब दे दिया। स्वास्थ्य विभाग ने यह बताया कि बिहार में अब जो नई नियमावली को लागू किया गया है उसी आधार पर जितनी वैकेंसी आएंगी उनका सिलेक्शन किया जाएगा और उसी के आधार पर एक नियमावली जो लागू की गई थी कि प्रतियोगिता परीक्षा संपन्न कराई जाएगी और 60 अंकों की सभी अभ्यर्थियों को प्रतियोगिता परीक्षा देना अनिवार्य किया गया है। लेकिन बिहार स्वास्थ्य विभाग के द्वारा एएनएम के 10,709 भर्ती संबंधित अभी भी कोई महत्वपूर्ण नोटिस जारी नहीं की गई है कि क्या Bihar Anm 10,709 भर्ती को मेरिट के आधार पर किया जाएगा कि क्या इस भर्ती को प्रतियोगिता परीक्षा के आधार पर किया जाएगा। मतलब दोस्तों एक बात इसमें क्लियर है कि बिहार स्वास्थ्य विभाग से संबंधित लगातार प्रश्न यही पूछा जा रहा है कि क्या इस भर्ती को जल्द से जल्द पूरा किया जाएगा, क्या इस भर्ती को और देरी से किया जाएगा। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि Bihar vidhan sabha के सत्र में जो यह प्रश्न पूछा गया है 10,709 भर्ती संबंधित, उससे स्वास्थ्य विभाग से संबंधित कोई महत्वपूर्ण निर्णय स्वास्थ्य विभाग ने नहीं दिया है। मतलब दोस्तों इस भर्ती में एक बात क्लियर है कि Bihar Anm 10,709 भर्ती की जो चयन का प्रोसेस है वो मेरिट के ही आधार पर होने वाला है, क्योंकि अगर Bihar vidhan sabha के सत्र में मेरिट के आधार पर 10,709 भर्ती का सिलेक्शन का प्रोसेस ना होता तो स्वास्थ्य विभाग तुरंत ही आ, यह जवाब दे देता कि Bihar Anm 10,709 भर्ती को आ, प्रतियोगिता परीक्षा के ही आधार पर पूरा किया जाएगा।